अंजी दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़ी होगे इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे साउथ अफ्रीक और नेपाल के बीच में जो T20 वर्ल्ड कप का मैच नमबर 31 खेला जागा भाई इसको डिटेल में कवर करेंगे वीडियो कम्प्लिट तो आज के मैच में आप लोग कोन से प्लेयर को अपनी स्मोल लीकी टीम में रखोगे आप लोग अपनी ग्रेंड लीकी टीम में कोन से प्लेयर को रखोगे और एज़े ट्रम कार्ड किसको ट्राइ करोगे कैप्टन सी की बैस्ट ओप्टन सी किसको करोगे पिच रिपोर्ट देखना एक साइड आप लोग देख पाऊगे साउथ अफरीका के जो टीम है दोस्तों ये ओलड़ी आगे के लिए बाई क्वालिफाई कर चुकी इसने अपने तीन मैच में से तीनों मैचिज ओलड़ी वोन कर रखे है लेकिन दूसरी सेड अगर नेपाल की बात करें तो इनक मैचे आपके लिए अच्छी ओपसंन होने वाली इस मैच के अंदर और अच्की परफोर्मेंच करके आपको कोईबी स्किप नहीं करनी है सबसे पहले चैनल पर नहीं होते हैं सबसक्राईब करके नोटिफिकेशन वेल उन कर लेना आने वाले किसी मैच के वीडियो आपको मै जरूर से कर देना हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे सबसे उपर टोप में पिंड गमेंट है वहाँ पे मिल जाएगा क्लिक करके जोईन कर लेना क्योंकि टोस होने के बाद में कोई भी अपडेट होंगी फाइनल टी में कोई भी चेंज़िस करेंगे लास्ट मॉमेंट आपको सारी अपडेट आफटर टोस टेलीग्राम चैनल पर जरूर अपडेट की जाएगी तो comment section में लिंक के दोस्तों simply जी और सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम को join जरूर से कर लिजिए यहां से बात करतें दोस्तों सबसे पहले venue के बारे में venue की बात करें अर्नोस वाले ground, अर्नोस वाले सेंट, विंसेंट के venue पर यह match कला जाएगा पिच की बात करें एक balance surface रहेगा, मतलब कईना कि आपको यहां पर देखो बल्ले बात जो के favor में भी चीज़े जाती दिखेंगे आपने वल्ड कप के matches follow गरेंगे तो आपने एक चीज़ देखे होगी बाई, यह काफी कम runs बन रहे थे, लेकिन अभी जो है विकेट टोटली चेंज हो चुके हैं, तो अब जीन विकेट के उपर matches खेले जाएगे, नहां पर आपको देखो अच्छे खासे runs देखने को मिल सक पाई, अब एक साइड देखो निदरलेंड उतनी ज्यादा स्टोंग टीम नहीं थी, आप लोग यह मान के चलना ठीक है, लेकिन बंगलादेश की टीम ने अच्छी बल्ले बाजी करें और 160 का स्कोर किया, जहां पर पिछले मैच जो सकोर केवल 120 या फिर 130 तक देखने को मिल पा रहे थे, उनकी अगर साथ में कंपेर करोगे तो इस विगेट पे काफी अच्छे रंस बने थे लास्ट मैच में, और अगर यहां पे साउथ अफरिका ने पहले बल्ले बाजी करें तो आप लोग इस मैच में कम से कम 150-160 प्लस का स्कोर एक बर फिर से मान के जरूर करें, ठीक है, विगेट की बात करें, जो कि स्पोर्ट कर सकता है, में यहां पे स्पिन गेंबाज होगो, क्योंकि अगर आपने लास्ट मैच भी देखा गो, तो स्पिन ने अच्छे खासे विगेट निकाले, और टोटल अगर मैं बात करूँ पिसले 10 मुकाबलों की, तो इ यहां पे भी बोला था कि रिशाद हुसेन को, भाई आप लोग अपनी टी में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की डिफरेंशल 24 में लेके चलना, जो कि एक स्पिन गेंद बास थे, और कितनी अच्छी परफोर्मेंस उन्होंने करी, कितने विकेट लिए, वो आप लोग खु और है, पहली निंका 119 और सेकंड निंका 149 के आसपास है, लेकिन वही चीज़ है कि साउथ अफरिका पहले बल्लेबाजी करेगी, 160 के अपरोक्स तो स्कोर मान के चलना, पलसी जा सकते है कुछ ना कुछ यहां पे, लेकिन नेपाल की टीम शायद उतना पड़ा स्कोर, फस् साइड आपको वीक टीम दिखेगी, मतलब साउथ अफरिका के विन करने के चांसे हाई रहेंगे, चाहिए वो पहले बल्लेबाजी करें या फर सेकंड बल्लेबाजी क्यू ना करें, बात करते दोस्ते एक बार दोनों टीम्स की प्लेंग 11 के बारे में, साउथ अफरिका की क्विंटन डिको के साथ में रिजा हेंडरिक्स ओपन करेंगे, एडन मारकरम, ट्रिस्टन सब्स हेंडेज क्लासें, डेविड मिलर, मारको यांसें, केसो माराज कगिसो रबाडा, एनिच नूर के रोब आटमेंड, ये टीम आपको दिखेगी, साउथ अफरिका की, नेपाल आप लोग जरूर फोकस करके चलना, तो दोनों टीम्स की लाइन अपस आप लोग देख सकते हैं, और आपको शायद देखने को मिल जाएगा, तो वेन्यू बढ़ी है, बैटिंग को कोई ना की सपोर्ट रहेगा, लेकिन साउथ अफरिका पहले बल्ले बाद जिकरीगी, ए मैच का किस परकार आप लोग की रियेट करके चलोगे, तो सबसे पहले आएंगे दोस्तों यहां से हम लोग विकेट के पिंग सेक्शन के अंदर, पहली ओप्सन हैंडेज क्लासें, आप बंद करके पिक करोगे, डिकोक को आप बंद करके रखोगे, दोनों प्लेयर इंपोर टीम में रखना, फिर आपको कैप्टन सी, वाइस कैप्टन सी नहीं करनी, यह द्यान में रखेगा, लेकिन अगर पहले बल्ले बाजी करेगी, साउथ ओफरिका की टीम क्लासें को आप लोग अपनी टीम मैचे कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो, लास्ट मैच में अच फरस्ट बल्ले बाजी, सेकेंड बल्ले बाजी, दोनों में कैप्टन सी, वाइस कैप्टन सी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो यह दो प्लेयर बिल्कुल कोमन पिक्स है, यहां से देखो, असीफ से के काफी अच्छे प्लेयर है, लेकिन यह उपन करने वाले प आपको दिखेगी, इसो नेपाल के अर्ली विकेट गरने के चांस बनेंगे, उस केस में मैं असीफ सेक को अपनी टीम में विल्कुल बैक नहीं करूँग, ना मैं यहां से बैक करूँग, वाई, एक कुमार साको, आप लोग अपनी ग्रेंड ली की टीम में अगर देखो, अ अच्छा प्लेयर चीए, नेपाल के टीम का ले सकते हो, भाई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां से देखो, ट्रिस्टन सब एक अगला विकल्प रहेंगे, और यह एक हाड़ीटर का रोल प्ले करके जाएंगे, अगर साउथ अफरीका की टीम की बात करेंगे, बी काफी कम है, और यह मैच विननर प्लेयर आपके लिए कहिना की इस मैच में बनके जा सकता है, क्योंकि पिछले दोनों मैचिज इनके उतने बढ़िया नहीं गया है, अगर मैं तीन मैच की बात करूँ सोरी, क्योंकि साउथ अफरीका तीन मैच खेल चुकि और तीनों दूसरा बैटिंग सर्फेस अच्छा दिखेगा, तो रिजा के बल्ले से कच्छी पारी की हम लोग उमीद कर सकते हूँ, और पिछले तीन मैच में रिजा सिर्फ देखो याँ पे केवल साती रंस कर पाई है, काफी खराफ हो मैं लेकिड विकेर चेंज होगा हो सकता है, इन बारे मैं बात करूँगा, एड़न मारकरम देखो फस्ट डाउन बल्ले बाझी करेंगे, इनका रॉल इंपोर्टेंट रहेगा फस्ट बल्ले बाझी में भी, ठीक ठाक पर्फॉर्मेंस करी अगर एड़न मारकरम की भी बात करें, टीम के काप्टनसी भी कर रहे हैं, एक ही म मैच में केवली अभी तक 16 इरंस कर पाई बढ़ फिर भी मैं इस मैच में बैक जरूर करूँगा ठीक है दिपेंदरा सिंग एरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्लेयर नेपाल की टीम की सैड़ से बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों में अच्छा बैक अब देखे जाएगा अगर देखो अब ध्यान से सुना तो टिप दूँगा नेपाल की टीम अगर इस मैच में पहले गेंदबाजी करने आए ना तो आप लोग चाहो तो अपनी टीम में दिपेंदरा सिंग एरी को डिफरेंशल पिक में कैप्टन सी वाइस कैप्टन सी कर सकते हो क्योंकि बाई देखो आप लोग दिपेंदरा सिंग एरी को डिफरेंशल पिक में कैप्टन सी वाइस कैप्टन सी कर सकते हो कैसी करन काफी अच्छे प्लेयर है बैटिंग वैक अप भी दिये सकते हैं गेंदबाजी में प्रुपर आपको चार वर मिल जाएंगे और पहले गेंदबाजी करेगी य अप्रशन जहाह काफी अच्छे प्लेयर है लेकिन डिपैंड ये करता ही कि क्या गेंदबाजी भी मिलेगी भाई अगर गेंदबाजी मिलती है गिल्सन जहाह को तो वहज़िए एक बढ़िया प्लेयर आपके लिए बनके जा सकते हैं लेकिन अब तक अगर मैं फोन की बात क आप अच्छा देखे जा सकते भाई ये ध्यान रखना लेकिन क्या भाईया साउथ अफरीका के पेस अटेक के सामने टिक पाएंगे वो सबसे बड़ी चीज रहेगे लेकिन उससे बहतर उप्सन अगर आपको मिले तो आप फिर केसी करन के साथ में जाना ठीक है बुलिंग सेक हो चुकी है तो मुझे लगता है कि भाई पूरे पूरे चांसे जा इस मैश में खेलने के और ये प्लेर अगर खेलेगा ना तो फिर कहीना की थोड़ा वापसी करवा सकता है नेपाल के टीम को क्योंकि इनके स्पिन के अंदर फिर चार वर बहुत बड़ा रोल प्ले करेंग ये बोर आपके पास में ठीक ठाक फी गल्प है कामी को ट्राई गर सकते हो ओ बार्टमेन मेरा फेवरेट है मैं तो नहीं चोड़ सकता बाई और फोम भी देखोगे तो बार्टमेन ने अब दक कुल मिला के बहुत ही अच्छी दिखाई है देखो गेंदबाजी साउथ अफ के साथ में आप लोग जा सकते हो जो की बैटिंग और बोलिंग दोनों में अच्छा बैक अप देखे जाएंगे अब आप लोग बैटिंग सेक्शन से या फिर भाईया कहीं से भी कोई प्लेयर लेना चाहो अगर किसी को ड्रोप करके तो फिर ले सकते हो आसीव से एक आपक बल्लेबाजी करना है कि डारेक्ट मैं मिलर या फिर भाईया ट्रिस्टन सर्स दोनों में से एटलिस्ट मैं किसी एक प्लेयर को अपने टीम में जरूर बैक करूँआ ठीक है अभी अपने पास में कन्फरमेशन नहीं कि कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी या गिनवाजी है सेकेंड बल्लेबाजी हो सकता है कि मैं इनको टीम से ड्रोप भी कर दूं हो सकता है लेकिन पोसिबलीटी कम रहेगी लेकिन डेविड मिलर या फिर भाईया ट्रिस्टन सब्स दो ऐसे प्लेयर जिन में से कोई एक तो एटलिस्ट मेरी टीम में जरूर आ जाएगा जब पर जीये जोईन कर लीजिये चैप्टन सी वाइस कैप्टन सी की बात करते बाई डी को को रिजा हेंडरिक्स आपके लिए बढ़िया विकल पर इस मैस में कैप्टन सी वाइस कैप्टन सी और साउथ अफरिक अगर पहले बल्लेबाजी करने उतरे आप लोग चाहो तो wise captain try कर सकते हो जब South Africa पहले बल्ले बाजी करे तब भी बाई second बल्ले बाजी गेंद बाजी करे तब भी कर सकते हो कोई issue नहीं है क्योंकि विकर तो नेपाल की team के definitely गिरने वाले हैं तो ये तो आप लोग मान के चलना तो मेरा जो personal suggestion रहेगा वो आपको ये रहेगा कि आप लोग South Africa की side से ही अपनी team में captaincy wise captaincy रखो differential जाना है पहले बल्ले बाजी करे South Africa class in को unique में रख सकते हो पहले गेंद बाजी करे नेपाल आप लोग दिपेंदरा सिंग एरी को differential captaincy wise captaincy में रख सकते हो ये दो options आपके लिए रहेंगे भाई logical लिए जब आप लोग team selection करोगे ठीक है तो ये मेरे 11 प्लेयर की team में changes वरे कर रहूँ है टेलीग्राम पर आपको update कर दूँ है तो उमीद करता हूँ दोस्तो वीडियो आपने complete watch क्या होगा पसंद आया होती है और वीडियो को लाइक है और चैनल को सबस्क्राइब कर गर गर नोटिफिकेशन बैल जरूर शेओन कर लेना आने वाले किसी भी मैचेज के वीडियो आपको मिस नहीं करने मिलते हैं दोस्तो अगले मैच के वीडियो में उमीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम स्लेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा पर्फूम जरूर करेगी